हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto G twenty four Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन अपने आप ही टच होने लगता है, यानी कि ऑटो टच करने लगता है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में इस सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपके फोन में जो ऐप आपके अपडेट नहीं है उन सभी को अपडेट करना है। कैसे? देखिए, मोबाइल फोन का प्ले स्टोर ओपन करेंगे ना, इसमें आपको राइट साइड की टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर पे टैप करना है। आपका एक ये पेज आएगा, इसमें देखिए ये मैनेज ऐप, मैनेज ऐप पे टैप करना है। इसके अंदर आपको जो है ना ये अपडेट अवेलेबल के नीचे अगर ये सी डिटेल का ऑप्शन दिखाई देता है तो इसे टैप करना है। आपका ये वाला पेज आएगा, इस पेज में मोबाइल फोन के वो सभी ऐप दिखाई देते हैं जो आपके अपडेट नहीं, नहीं है। इन सभी ऐप्स को अपडेट करना है इस अपडेट ऑल के बटन पर टैप करके। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन का जो स्क्रीन गार्ड होता है ना, टेम्पर गार्ड आप जो स्क्रीन के ऊपर लगवाते हैं, इसे आपको एक बार चेंज कर लेना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है, आपको नीचे रीसेट ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। रीसेट ऑप्शन के सेटिंग टैप करनी है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे delete all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपके फोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके फ़ोन में ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है।